दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तैयार है टेल्स इस जपाल एंड टेल्स इडीज बहुत ही अच्छा टॉस जीते हैं ये परिस्तितियों का पूरा उप्योग करना होगा और ये आ रहे हैं फील्डिंग से ये आये सलामी तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस चोर से पोलिंग में परिए पोलिंग में परिवर्तन तेज गेनबास को लाया जा रहा है परिए पोलिंग में परिए पोलिंग में परिए बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिलचस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्लेबाज बहुत ही आकरामक बल्लेबाज है यह विश्व क्रिकेट में टीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद बहुत ही बढ़िया गेंद जितनी तारीफ करो उतनी ही कम है शानदार गेंद बाजी बल्लेबाज अपनी पहली गेंद की तैयारी करते हुए बहुत ही खराब गेंद और यह वाइट बॉल्ल पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है एक्षवास बोलर्स की इनों ने ओहो हो उठा के खेल दिया है खुपसूरत शौट और यह सीधा बाउंडरी के पार चलिए देखते हैं के अगली गेंद स्टेडियूम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रंग ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वहाँ क्या बात है नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बोलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ और यह शॉट बस एक रहन ही निकाल पाओ इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच बूच और मियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ और यह स्टंप बाहर निकलने की कोशिश थी यहाँ बले बास की ही और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग बहुती निराश लग रहे हैं बले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद बहुती बढ़िया शॉट बहुती बढ़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बले बास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉम में हो तो इन्हें रोकना ना मुमकिन होता है यह एक ऐसे बले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे बहुती बढ़ा सिक्स मानो कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे डीप एक्स्ट्र कवर पे फील्डर मौझूद चुरा लिया है एक रण बड़िया रणी बिपीन दिविकेंट्स जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा इनकी धीमी गति की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं सवापस हो सकती है बड़ा ही लूज शॉट खेल गए रंड़िट बढ़ाने की कोशिश में इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेंद पे बल्ला तो गुमाना ही होगा बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में तो यह रन है कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फिल्ड प्लेस्मेंट्स लगाए है आज यहां बहुत ही बड़िया पिछ रही है यह शुरुआत में गेंद बास को मदद जरूर मिली लेकिन अब बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियन तरण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां खेल दिया है गाप में और यह एक राण पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की तिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में जोट गेन बास के बुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और चक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारेंगे बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बासों के बीच में बढ़ी आराणी में टूइंडर केट्स अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहां गेन बास को बल्ले बास बहुत आसानी से उन्हें चौके चक्के लगा रहे हैं जितनी सुचबूज और रन नीती के साथ आज बल्ले बासों ने बल्ले बाजी की है साफ दर्शाता है कि पपारी की शुरुआत में ही एक टोटल को जहन में रखके उत्रे हैंगी बोलिंग में परिवर्तन तेज गेनबास को लाया जा रहा है खुपसूरत शॉट और चार रन गेनबास के चक्के छुडाते हुए बॉल सीधे बाउंडरी रेका के उस पार उन्दा शॉट ला जवाब प्लेस्मेंट फील्डर तो वहाँ दर्शक बने रहे गए एक बार मारा है क्या वो दुबारा मार पाएंगे नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद और ये शॉट बस एक रहन ही निकाल पाएंगे जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा पूरी तरह मिस किया वहाँ इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने और ये आउट ओ ये क्या नो बॉल का इशारा नो बॉल गेनबास ने एक नो बॉल क्या दे दी मानो स्टेडियम में तो दीवाली शुरू हो गई है चलिए देखते हैं कि बल्लेबास फ्री हीट में कुछ धमाका कर पाएंगे या नहीं इसी के साथ पहले इनिंग्स की समापती ये देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रणनीती के साथ आते हैं बल्लेबास यहां इससे चेस करने एक बार फिर स्वागत है अब सबका और ये आ रहे हैं दो अंपाइर्स फील्डिंग टीम के साथ विकेट समाल के खेलना हो तेज गेनबास को लाया जा रहा है बोलिंग में परिवर्धन बोलिंग में परिवर्धन तेज गेनबास को लाया जा रहा है स्लिप्स लगा दिये हैं यहां इनकी बाहर निकलती हुई गेन से तो बचके ही रहे बल्लेबास ओ ऐसा लगता है गेन को देखा ही नहीं वहाँ पर बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेन पर पूरी तरह चुके बहुत ही खराब गेन और यह वाइट बॉल जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा खेल ले की कोशिश और पूरी तरह चुके इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेन्द पे बल्ला तो गुमाना ही होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहाँ और यह आउट बहुत ही निराश लग रहे हैं इनकी धीमी गति की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप सो सकती है कनेक करने में नाकाम पूरी तरह मिस किया बहुत ही निराश होंगे वहां मौका तो था पिछली गेन पे पर पूरी तरह चुके उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रन है एसे फॉर्म में खेल रहे है यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वह क्या बात है हवा में खेल दिया था थीक तरह टाइम नहीं कर पाय थे यहां और यह आउट बल्लेबाज अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाय थे यहां और यह आउट रश होकर पैवलियन की तरह लाट ते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंतरन के साथ गेंग बाजी करनी होगी यहां यह तो तौफे में दी गई गेंथी और बल्ले बाज बिल्कुल भी नहीं चुके जब यह अपने रंग में आ जाते हैं तो मानो जैसे पुरी स्टेडियम में होली खेली जा रही है अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी चलिए देखते हैं कि अगली गेंथ स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी हवा में उठा दिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बड़ा ही लूश शॉट खेल गए रंड़िक बढ़ाने के कोशिश में इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेंद पे बल्ला तो गुमाना ही होगा बहुत ही खराब गेंद और ये वाइट बॉल बहुत ही अच्छी रंड़ नी थी यहाँ बल्लेबास को देखते हुए एक्स्ट्र कवर पे फिल्डर लगाया है शांदार शॉट चार रंड़ सवाल तो यहाँ सिर्फ फ्लेस्मेंट का ही था और गेंद फिल्डरों के बीच में से चीरते हुए चली गई बल्लेबास अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए फिल्डिंग में परिवर्तन टीप पॉइंट पे फिल्डर लगाया है कप्तान ने उटा के खेल दिया है शांदार बल्लेबासी और यह चे रंड़ फिल्डिंग में परिवर्तन यह एक ऐसे बल्लेबास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंड कहां मारेंगे लाइन और लेंग मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते हैं यह बहुत ही बढ़िया सिक्स तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों लहो इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे खतरनाग गेंड और सीधा बल्ले बास के शरीप पर लगी जो मदद इस गेंड बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा खेल दिया है गाप में और यह एक रान बहुती कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए इनकी धीमी गति की गेंड से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप सो सकती है बहुत ही confident अपील यहां बॉलर की और अमपाइर नौट आउट देते हुए बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेंट पे पर पूरी तरह चुके बल्ले बास की आँखे तो चीली की आँखों की तरह हो चुकी है यह इन बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्वा सुनेहरे फॉर्म में है यह आजकल आपने अगर एक गलती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंत रण के साथ गेंट बाजी करनी होगी यहाँ बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बरंडरी लैंड के पार छे रण इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट का हमारेंगे उठा के खेल दिया है और यह छे रण एक पल के लिए तो मानो ऐसा लगा के सीधा कॉमेंटरी बॉक्स में आ रही है यह फील्डिंग में परिवर्थन पूरी तरह मिस किया वहाँ इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेंद पे बल्ला तो गुमाना ही होगा बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नौट आउट देते हुए बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेंद पे पर पूरी तरह चुके बल्ले के बीच ओ बीच से निकली है और जिस तरह यह हवा में थी ऐसे लगा जैसे चील हवा में उड रही है चेरन और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्ट दोनों बल्ले बाज यहां एक दूसरे को जीत की बधाया देते हुए दोनों टीमों के प्लेट यहां एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटलमेंज की अधिन लेट अधिन लेट इसी को कहते हैं जेंटलमेंज की Let's congratulate our man of the match and catch him for a few words I felt I was in top form today and I'm really glad I could contribute towards the team Thank you